ये है दिली दर्पन मैं आपकी इस समस्या से बहुत वाकिभ हूँ और बहुत ही सिंपैथी रखता हूँ पीछे आपकी पूरी दिली के चेयर्मेन जो अपना साजी है ने सुझी कुमाजी वो आये थे और मैंने तुरंट ही ल्डी साफ से बात के थे एल्डी साफ से मेरी इस बारे में दो बार बात हो चुकी है और मैंने उनको कहा कि आप तुरंट ऐसा कोई प्राफदान कीजिए क्योंकि जो आपने बनाया हुआ है प्राफदान ये फीजिवल नहीं क्योंकि कोई स्कूल क्यों लगाने देगा और आपके ये रोजी रोजगार की समस्या है इसका समधान निकलना चाहिए उन्होंने हमें ये कहा था पिछ्री बार कि हम अगले सेक्रेडे यानि ये जो सेक्रेडे चला गया इस पर हम जरूर रेनाउंस्मेंट करें लेकिन मैं आपको ये आस्वस्त करता हूँ कि अब मैं दुवारा से तीन थीसरी बार बात करूँगा और अगले हपते तक कोई समधान चरूर नहीं है मैं इतना अस्वस्त करता हूँ क्योंकि ये समस्या निगम को आप दे रहें लेकिन ये निगम की नहीं है कि टीडी में जो आप जानते हैं आज कल जब डिसास्टर कोरोना पैंडिमिक चला है तो वो एल्जी साहँ उसको हेड करते हैं और वो सारी गाइडलाइन्स फिरिश्टी से बनके आती हैं नहीं मैं बिल्कुल आपकी बातों को रखते हुए हमने आपका पच्छ रखा है क्योंकि हमारे लिए दोनों ही चीज़ें प्रियोरिटी आपका रोजगार भी है और क्रोना पैंडिमिक का लेकिन हम एल्जी साहँ से रिंग्योश्ट करेंगे जब तमाम रेड़ी पड़ी और सब्जी मंडी सब लग रहा है तो आपको क्यों रोखा है आप भी क्रोना के नीमो का पालन करते हुए वैक्सीन लगवागते हुए और उनको चालू करिये तो जानस जानर यही होगा कि जिसने वैक्सीन लगवाई है और कोरोना के प्रोटोकाल का फालू कर रहा है तो मैं अरोड़ा की यह कह रहा हूँ मैं आपको आसुस कर रहा हूँ मैं आज ही बात करूँगा और एक तो दिन के अंदर कोई न कोई अच्छा पॉस्टिक इसमाज़ करें आपका बहुत बहुत धनिवाद आपकाल कर रहा है